दुनिया में 7 अजूबे मशहूर है, खाने मशहूर है, कई सारे कंट्रीज मशहूर है, प्लेसेस मशहूर है, मगर जो इंसान इन सब चीज़ों को मॉडिफाई करता है उन्हें किधर है। आज हम लोग दुनिया के अजूबे चीज़ों के बारे में बात नहीं करेंगे, मगर वर्ल्ड्स weirdest पीपल के बारे में आज हम बात करेंगे, जिसको आप देख के चौंक जाओगे। ये 1 in a billion kind of लोग है, तो वीडियो एंड तक जरूर देखो क्योंकि बहुत मजेदार है। अमू हज ईरानी रेसिडेंट, जिसे the worlds dirtiest man कहा जाता है। कहा जाता है ये शख्स हाजी कभी इसकी जिंदगी में ना पानी से नहाया ना साबुन लगाया, वो भी तकरीबन 60 प्लस ईयर से। इसके ऊपर कई सारा मड, सूत, पस लगा हुआ है और ये एकदम ब्रिक शेप की लिविंग में रहता है, जो लोकल मीडिया से हमें पता चला है। इसकी स्टोरी क्या है, इसके युद्ध में इमोशनल सेटबैक्स बहुत आए, तो इन्हें जिंदगी से हार के बोला हट इसकी ऐसी की तैसी, भाड़ में गई सब चीज़, अब मेरे को कुछ नहीं करना है, नहाना धोना पीना कुछ नहीं, बस रहना है तो ऐसे ही रहना है। इन्हों योलो को बहुत सीरियस ले लिया, you only live once बोल के इन्हों क्या करे, अपने आप को बहुत बुरी हालत में डाल के छोड़ दिए। मगर ये बताओ, धोखा मिला, कुछ भी हुआ जिंदगी में, कोई चीज़ आपकी सक्सेसफुल नहीं गई, तो उसके अंदर नहाने से क्या लेना देना है रे भाई, पानी तो खुद को साफ तो रख ले।
सही बात है।
The guardian के हिसाब से बताया जाता है कि हाफ सेंचुरी से ज़्यादा ये अभी तक नहाया नहीं है।
क्या बात कर रहे हैं?
वाह, क्रिकेट में कई लोगों के हाफ सेंचुरी नहीं होते, यहाँ भाई साहब नहीं नहा के हाफ सेंचुरी मार दिए, वाह अरे वाह। इसकी बात मशहूर हुई, वहाँ के लोग जमा हुए, अरे नहा लो भाई, नहीं नहीं नहा लो तुम, अच्छी बात है, नहीं नहा लो, ऐसा कर लो वैसा कर लो। तो ये शख्स बोला ठीक है, इतना तुम लोग ख्याल रख रहे, जब रखना था जब नहीं रखे, जब क्या झक मारा रहे थे <laughs> अब मैं नहा लेता हूँ, मगर मेरे को एक खतरनाक डर है कि अगर अब मैं नहाया तो बीमार पड़ जाऊंगा। भाई नहाया तो बीमार पड़ जाता बोल रहा भाई, क्या यार मेरे को समझ नहीं आ रहा दुनिया का हिसाब, नहाया तो बीमार पड़ जाता बोल रहा भाई ने,
ये सब क्या देखना पड़ रहा है? अच्छा है मैं अंधा हूँ।
साफ पानी भी अगर मेरे को पिलाए तो मैं बीमार होकर मर जाता हूँ बोल रहे हैं। तो अमू हाजी जो है ये बात से इनकार कर दिया कि उसे नहाना भी नहीं है, क्लीन भी नहीं करना है, क्योंकि इसको एक अंदर खौफ है, इलनेस का खौफ है, और दूसरा एक फोबिया है इसे, जो कि पानी के नहाने से डरते हैं, उसे कहते हैं एब्लूटोफोबिया। भाई हाइट फोबिया, वाटर फोबिया सब मालूम भैया, नहीं नहाने का फोबिया कौन सा है रे भाई, ये फोबिया वो फोबिया, इसकी ऐसी की तैसी। तो एब्लूटोफोबिया एक ऐसे किस्म का फोबिया है जिसमें एक इंसान पानी नहाने से डरता है। ये प्रोनाउंस भी नहीं करना आ रहा, this is very weird. ये फोबिया वो फोबिया, ये कर दिया वो कर दिया। <laughs>
बात तो सही है। <laughs>
देखो भाई, पाकी आधा ईमान है, हदीसों की किताब पढ़ने से सबसे पहली चीज़ आती है पाकी आधा ईमान है। ये गंदगी रहना भाई अच्छी बात नहीं है। अगले वाले इंसानी अजूबे है जिनका नाम है मेहरन करीमी नसेरी, जो कि एयरपोर्ट पे रह रहा है सिंस the year 1988। वाह, ये भी एक ईरानी रेफ्यूजी है और एयरपोर्ट पे 1988 से रह रहा है।
कैसे कैसे लोग रहते हैं यार यहाँ पर।
और आपको मालूम है ये बंदा अपना परमानेंट रेसिडेंस PR setup किया है चार्ल्स डी गेल एयरपोर्ट में, पेरिस में। वाह, एयरपोर्ट पे भाई साहब PR बना के एयरपोर्ट पे रह रहा है, ऐसा कैसा अलाउ कर रहे हैं? ये पब्लिसिटी स्टंट भी रह सकती है एयरपोर्ट की। एयरपोर्ट पे रह रहा भाई, उन्हें लोग शहर जाके कंट्री का PR लेने चप्पल घस लेते, सर पे ऐसे बाल चले आते, मतलब पैर पे छाले लग जाते। यहाँ भाई साहब जो एयरपोर्ट पे PR निकाल लिया अपना, वाह। एक जो मूवी है जिसका नाम है टर्मिनल, इसकी जिंदगी पे बनाई गई है, क्योंकि उस मूवी में आदमी को कोई चॉइस नहीं रहती और वो अपनी जिंदगी एक इनडेफिनाइट पीरियड के लिए पेपर्स के साथ जिंदगी जीता है। ये जो शख्स है ये एयरपोर्ट के डिपार्चर एरिया में अपना जो है छोटा सा खाइमा बना के रखा हुआ है और किसी से ज्यादा बात नहीं करता। तकरीबन वहां पे 18 साल रहा और एयरपोर्ट पे ही इसका इंतकाल हो गया है। वाह, 5 स्टार वाला वॉशरूम सर्विस मिल गई, खाने पीने सब हाई फाई मिल गया, PR airport का मिल गया, वाह।
कितने तेजस्वी लोग हैं हमारे पास, कितने शानदार विचार रखते हैं जी।
और वहीं पे ये गुजर गया। मतलब बहुत हर इंसान अपनी स्टोरी ज़िंदगी की खुद कंट्रोल करता और एक नई स्टोरी बना के जाता। अगला वाला अजूबा युकिरो माका माका साकी नाका। भाई इसका
Control, control.
नाम मैं जब से 5-5 बार पढ़ते जा रहा हूँ, इसका नाम है युशिरो नाकामात्सु। वाह, चलो अब पढ़ने आया। <laughs> ये बंदा 34 ईयर से इसकी हर एक खाने की फोटो लेते हुए जा रहा है।
ये क्या बात करता है यार।
जो अपने बच्चे स्नैपचैट यूज करते, इतना स्ट्रिक बनाते, ये आदमी को बीट करके दिखाओ, इन्हें तो फोटोग्राफ बना रहा है इसके खाने की 34 ईयर से बीट कर सकते, इसका स्ट्रिक आओ हैंड टू हैंड खत्म देख लेंगे। <laughs> नागामत्सु ये बताया कि ये कोई भी चीज़ को जब सीरियस लेता है तो ज़्यादा ही सीरियस ले लेता है और इसको इसके मामले में कोई बीट नहीं कर सकते। 34 ईयर से ये जो जो खा रहा है उसकी स्ट्रिक्टली हर इसकी जो फूड की पिक्चर लेता है उसको पहले बहुत ज़बरदस्त एनालाइज करके बोलता है फूड परफेक्ट रहा तो इसकी परफेक्ट पिक्चर आने वाली है और मेरे को इस चीज़ में कोई बीट नहीं कर सकता। हैरानी की बात है, दिन में सिर्फ एक ही बार ये आदमी खाना खाता और बेहतरीन हट्टा कट्टा है। ये मानता कि इसकी जो ये स्ट्रिक्ट डेली डाइट है और एक्सरसाइज है इसको 144 ईयर्स तक जिंदा रख सकती है। वेल पॉसिबिलिटी है, खाना एक्सरसाइज बॉडी को कंट्रोल रखे तो बॉडी जल्दी डिप्रिशिएट नहीं होती और हेल्दी रह के मजबूत रहता आदमी। खैर है तो भाई खुदा के हाथ में, बोल नहीं सकते। लाल बिहारी बेहतरीन इंडिया के इन्हों मशहूर शख्स है। इन्हों 19 साल से लड़े खुद को जिंदा बताने के लिए। इन्हों कितने के साल पहले डेथ डिक्लेयर कर दिए गए थे और आज उत्तर प्रदेश में ये पैदा हुए सो शख्स एक दिन लोन फाइल करने जाते, लोन फाइल करने गए तो इन्होंने रियलाइज करते कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से इनको डेथ डिक्लेयर कर दिया गया। तो भाई साहब कोर्ट में डाल के आज तक लड़ रहे कि भाई मैं जिंदा हूँ, बैटल लड़ रहा हूँ, मैं 19 ईयर से मेरा कोर्ट में केस चल रहा और अपने आप को प्रूफ करना चाह रहा हूँ कि मैं जिंदा हूँ। वाह भाई वाह। अगला वाला बेहतरीन इंसानी अजूबा है मैग्नेटो। मैग्नेटो से समझ जाओ, इनके ऊपर कोई भी चीज़ जाती चिपक जाती। इनको अगर फ्रिज के नज़दीक रखे तो फ्रिज इनको चिपकता या इन्हों फ्रिज को चिपकते नहीं मालूम। मुबीजा बुलजुबेसिक जो कि बोस्निया का शख्स है, इसके अंदर एक स्पेशल मैग्नेटिक एबिलिटीज़ है। कोई भी चीज़ इसके करीब जब आती है मैग्नेटिक फील्ड के तो इसको चिपक जाती है। 58 ईयर ओल्ड मैन है ये, जिसके बॉडी को cutlery, glass phones, TV, remotes, mobile phone सब चिपक जा सकते हैं। अब मजाक उड़ाऊंगा तो भाई डिसलाइक मारेंगे, इसलिए मैं नहीं बोलना चाह रहा हूँ कुछ भी। अच्छा जोक आया था नहीं तो। ये बंदा जो है, जो कार के बॉडीज रहते हैं उसको रिपेयर करता, पता नहीं उसके साथ इन्हों क्या अपने अंदर डाल लिए सो है, इन्हों एक मैग्नेटिक फील्ड पैदा कर दिए जिसके जरिए इनको चीज़ें चिपक रहे। तो कितना आसान है देखो, कार की इन्हों बॉडी रिपेयर करते करते खुद को टूल चिपका लेते, फिर कोई टूल की जरूरत रही तो निकाले टूल, फिर लगाए, इन्हों चलता फिरता एक आधा स्पाइडरमैन है इन्हों।
कितने तेजस्वी लोग हैं हमारे पास, कितने शानदार विचार रखते हैं जी।
और भाई साहब जब स्मोकिंग करते, सिगरेट स्मोकिंग वगैरह करते, तो उन्होंने एशट्रे खुद को चिपका लेके रखते, ऐश उस पर डाले फिर स्मोकिंग कर लिया। वाह भाई वाह, क्या कब उठाएंगे भाई अपने एबिलिटी का फायदा अपन। <laughs> इसका मानना है कि ये कोई ऐसी ऐसी चीज़ खाया नहीं, इसके अंदर गॉड गिफ्टेड एक स्पेशल एबिलिटी है जिसकी वजह से ये जो है इनो मैग्नेटो पुकारे जाते हैं। हैदराबाद का बिगेस्ट फैमिली एक्सपो जिधर होने वाला है उसकी जगह।
She walks the night by the water. She's gone astray, so far away from her father's daughter. She just wants a
अस्सलाम वालेकुम guys, we are back after a very long time. TBV Digital Entertainment and Marketing along with the Royal Souk, we are back. किस लिए? ठहरो थोड़ा आप लोग को फ्लैशबैक में लेके जाता हूँ।
life for her baby. All on her own, no one will come. She's got.
यहाँ दोस्तों हैदराबाद का बिगेस्ट ग्रैंड फैमिली एक्सपो होने जा रहा है 9 मार्च को किंग्स पैलेस गुडी मलकापुर में। Very excited to say 150 plus stalls रहने वाले हैं, 35 के ऊपर फूड स्टॉल्स रहने वाले हैं, बच्चों के लिए खेलना कूदना, ATV rides, camel rides, horse rides रहने वाले हैं। और तो और इतना ज़बरदस्त entertainment हैदराबाद के लेजेंडरी स्टैंड अप्स रहने वाले हैं। यूट्यूबर्स, इन्फ्लुएंसर्स तो इंशाल्लाह रहेंगे, उसके साथ हैदराबाद के legendary stand ups, magic shows रहेंगे, Jugglers रहेंगे, फायर शोज रहेंगे और बहुत कुछ जो कि आप इमेजिन नहीं कर सकते। ये हॉल ए है, हॉल बी भी सेम स्पेस के साथ है। Title sponsors, co sponsors, associate sponsors के लिए ज़बरदस्त इंतजाम है। ब्रांड प्रमोशंस ऑनलाइन और ऑफलाइन, और यहाँ पे जो स्पेसिंग और प्रमोशन आपको दिया जाएगा, यूल बी क्रेजी। आपको उसके लिए कांटेक्ट करना होगा इस नंबर पर। तो देखो ये तो बस पहला वीडियो है, ये इंट्रोडक्शन है। अब इसमें सब चीज़ बोल दिया तो क्या फिर स्पाइस रहेगा बाकी। अगले वीडियो में आपको बताऊंगा और क्या क्या हम यहाँ पे करने वाले हैं फॉर स्टॉल्स, प्रमोशंस, तमाम चीज़ों के लिए, क्वेरीज, डिटेल्स के लिए नंबर यहाँ पे दिया गया है, या आप डिस्क्रिप्शन चेकआउट कर सकते हो और कॉन्टैक्ट करके जल्द से जल्द स्टॉल बुकिंग कर सकते हो। फर्स्ट कम फर्स्ट गो, इंशाल्लाह see you guys 9th of March, the biggest Hyderabad family expo in Kings Palace Gudimalkapur, co sponsored by Red Rose Mart. Guys मिलते हैं जल्द। एडम रेनर एक वक्त का most recorded man in the name of dwarf और एक वर्ल्ड रिकॉर्ड सेट करते हुए आदमी मोस्ट टॉलेस्ट मैन के आदमी। ये एक ऐसा अजूबा है जो कि वर्ल्ड्स शॉर्टेस्ट मैन भी रहा, वर्ल्ड्स टॉलेस्ट मैन भी रहा। हैरानी है। एडम रेनर जो कि ऑस्ट्रिया की पैदाइश रखता है और एक रिकॉर्डेड हिस्ट्री है बोथ ड्वार्फ और जायंट। 1917 में ये बंदा आर्मी को ज्वाइन करना चाह रहा था और उस वक्त वो बहुत शॉर्ट हो गया, क्योंकि आर्मी में क्या रहता आपको एक हाइट की जरूरत रहती, ये बंदा वो हाइट पार नहीं करा तो बहुत जो है सैड हो गया, डिसहार्टेंड हो गया।
फिर लेटर ऑन जो है इसकी जब हाइट मेजर करे तो 4 feet 6.3 inches at the age of 18 years और 4 feet 8.3 inches at the age of 19 years। तो ये सैड हो गया, इसको आर्मी में ज्वाइन नहीं करे। मगर कुछ सालों बाद इसको एक अजीब सी बीमारी होती है जिसका नाम है पिट्यूटरी ट्यूमर। तो इसको ये ट्यूमर होने के बाद इसका एक ऑपरेशन होता है। 1930 में इसका ऑपरेशन होता है और इसे फिर से मेजर किया जाता है। चंद महीने गुजरते हैं इस ऑपरेशन के बाद और इससे मेजर किया जाता है तो इसकी हाइट एकदम बढ़ जाती है। इसकी स्टैंडिंग हाइट तकरीबन 6 फीट 9.1 इंचेस हो जाती है स्पाइनल कर्वेचर की वजह से, जिसका मतलब इसकी हाइट यहाँ से और ग्रो होने वाली है। जैसा ही इसकी उम्र गुजरते रहती है इसकी हाइट बढ़ते रहती है। इसकी मौत हो जाती है 1950 में और इसकी जब फाइनल हाइट मेजर किया जाता है तो 7 फीट 8 इंचेस। इसके पैर का ही साइज तकरीबन 13.1 इंचेस होता है और हाथ का size 9.4 inches with a weight of 241 pounds। एक वक्त पे जो सबसे छोटा आदमी, डॉफ आदमी था, जो आर्मी में उसकी भर्ती नहीं हो रही थी, वो वर्ल्ड्स टॉलेस्ट मैन बनकर रहा। इंसान को कभी चैलेंज नहीं कर सकते। खैर वो ट्यूमर की वजह से पता नहीं अंदर क्या चेंजेस आए बॉडी में, जैसे सडन इसकी हाइट निकल गई, शायद वो ट्यूमर की वजह से ही उसकी हाइट छोटी थी। तो अल्लाह आलम, देखो ऐसे भी लोग हैं दुनिया में। The man with the biggest mouth in the world, इसका नाम है फ्रांसिस डोमिंगो, एक ऑर्डिनरी मैन, एक ऑर्डिनरी इंसान एंगोला से। इसकी एबिलिटी क्या है? ये वर्ल्ड्स बिगेस्ट माउथ का रिकॉर्ड होल्ड करता है। इसका मेजरमेंट देखे गए तो 6.69 इंचेस है और ये अपनी वॉलेट या पूरा एक कोल्ड ड्रिंक का कैन उसके मुंह में रख सकता। तो अगर आप लोग के घर में कुछ भी साथ में रखने का स्टैंड नहीं है, आदमी को बुला लो, इन्हें इसके मुंह में सब चीज़ रख सकता। अच्छा, आप जो है कैरी करने के लिए जा सकते हैं।
मस्त जोक मारा रे, ये हंस रे हलकट हंस।
इसकी वाइफ बहुत खुश होंगी, पर्स कैरी करने की जरूरत ही नहीं है, जो भी है शोहर के मुंह में डाल दिया, खत्म किस्सा। <laughs> एक्सक्यूज मी, मेरे लिपस्टिक दिया बोले तो अंदर से नहीं करके निकाल के देता, कुछ भी चाबी वाबी बोले तो निकाल के फिरा के देता, पूरा घर जमा ले सकता उन्हें। मगर लड़की वालों के लिए डेंजरस भी है, क्यों बोले तो जितना बड़ा मुंह उतना बड़ा दहेज रहता उसका। <laughs> अगले वाले का नाम है एनगॉक, the sleepless man. 30 साल से ये आदमी सोया नहीं, वेरी वियर्ड। ये वियतनाम के शहर का है और इंसोम्नियाक है और 30 साल से तकरीबन ये सोया नहीं। इंसोम्निया इसको सोने नहीं देता और हैरानी की बात है कि इसकी बॉडी नहीं सोने के बाद भी बहुत परफेक्टली फंक्शन करते रह रही है। ये कई सारा खेती बाड़ी भी करता है और इसे चंद वक्त पे थोड़ा थोड़ा मेडिकल हेल्प ज़रूरत पड़ते रहती है। अब परेशानी की बात है 30 साल से ये सोया नहीं, इसको रिकॉर्ड किए, इसके ऊपर डॉक्यूमेंट्रीज बने, देखे तो ये अपनी ज़िंदगी मस्त गुजार लेते रह रहा। इन्हें तो सबसे बेहतरीन वॉचमैन की नौकरी कर सकता, मगर no physical disturbance, no mental disturbance, बंदा हट्टा कट्टा है। मिशेल लोइटो, ये इंसान पूरा एयरप्लेन खा जाता। ये भी एक खतरनाक अजूबा है पूरे दुनिया में। हंगेरियन बॉर्न है ये बंदा और मेटल रबड़ जो भी इसको दिए ये खा लेता और उसके ऊपर सर्वाइव भी कर लेता। इसका पेट नहीं गंडी पेट है। ये बाईसाइकिल्स खाया, कार्स के पार्ट्स खाया, एयरक्राफ्ट खाया, हर एक हिस्सा ये पूरे ऑटोमोबाइल्स का खा सकता। इसको हजम कैसा हो रहा समझ नहीं आ रहा भाई।
अरे बाबा।
संजू भगत एक इंडियन अजूबा, man with twin living inside him. एक आदमी के अंदर ट्विंस। अरे ये तो वो टर्मिनेटर वाली मूवी हो गई, आदमी के पेट में बच्चा। ये शख्स फार्मर है संजू भगत, जो कि इसकी पूरी जिंदगी बड़े पेट के साथ जिया। इसका लोग मजाक उड़ाया करते थे कि देखो प्रेग्नेंट आदमी है, प्रेग्नेंट आदमी है, बट इन रियलिटी कुछ ऐसा ही किस्सा निकला। 36 ईयर्स की एज में इसका टेस्ट लिया गया। इसको सांस लेने में बहुत तकलीफ हो रही थी तो इसे हॉस्पिटल भेजा गया, टाटा मेमोरियल हॉस्पिटल मुंबई में, एक इमरजेंसी सर्जरी के लिए। शुरुआत में डॉक्टर्स ये समझ रहे थे कि इसको शायद एक ट्यूमर हुआ होगा जिसकी वजह से इसका पेट इतना ज़्यादा बल्ज हो गया, और इसका ऑपरेशन करना स्टार्ट किए। मगर एक मेडिकल कंडीशन है of the foetus in a foetus, बच्चे के अंदर बच्चा। हाँ ये क्या बात हो गई? ये ऐसा केस होता है जिधर एक फीटस के अंदर एक फीटस ट्रैप होता है। तो असल में जब इसकी माँ ने इसे जन्म दिया था तो इसके साथ और एक ट्विन ब्रदर था, मगर वो इसके ही पेट में रह गया और इसका पेट इतना बल्ज होते रहा। फीटस इनसाइड the foetus. माँ सोचे तो ही भाई क्या की दिख रहा है ये। तो साइंटिस्ट और डॉक्टर्स के हिसाब से कहा जाता है कि संजू उसके खुद म्यूटेटेड ट्विन ब्रदर को कैरी कर रहा था for his life of 36 years। तो इसके पेट में से इसके भाई को ही निकाले, ट्विन ब्रदर को। टाइम मेरे तो सर पे से जा रहा बड़े भाई। तो दोस्तों बहुत सारे अजीब हैरान कर देने वाले लोग हैं पूरे दुनिया में। आज के लिए बस इतना ही काफ़ी। होप आप लोग वीडियो पसंद आया हो। ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। बहुत सारे ढेर सारे वीडियोज़ है जो हमारे पीछे भी चलते हुए आपको स्क्रीन दिख रहा होगा। नए नए वीडियोज़ के साथ आपके आगे आएंगे जल्द इंशाल्लाह। फिर मिलेंगे जल्द एक नए वीडियो के साथ। दुआ में याद रखें। Till then take care, see you soon. सलाम अलैकुम।